Hello students, welcome back. It's once again time for the 11th physics. तो लास्ट सेशन में हमने डिस्कस करना स्टार्ट कर दिया था इस चैप्टर का या इस यूनिट का कहो कि थीम पार्ट, मेन पार्ट हमने स्टार्ट करना, डिस्कस करना स्टार्ट कर दिया था, जो कि है हमारा डायमेंशनल एनालिसिस। हमें डायमेंशनल एनालिसिस पढ़ना है, उसको समझना है कि क्या होता है। तो इससे प्रीवियस वीडियो आपने ज़रूर देखी हो इस वीडियो से पहले, ये इंश्योर कर लेना और ज़रूर देख लेना, ठीक है। फिर इस वीडियो को स्टार्ट करना। अब डायमेंशनल एनालिसिस से पहले हमें ये पता होना चाहिए कि what are the dimensions, okay. और DIMENSIONS क्या होते हैं, एक बार फिर से क्विक रिवीजन कर लेते हैं। DIMENSIONS क्या थे हमारे पास। DIMENSIONS बेसिकली बस किसी भी फिजिकल क्वांटिटी के DIMENSIONS निकाले जा सकते हैं, जैसे किसी भी फिजिकल क्वांटिटी की यूनिट लिखी जा सकती है, लाइक वॉल्यूम है, वेलोसिटी है, एक्सेलरेशन है, फोर्स है, प्रेशर है, डेंसिटी है, कुछ भी है। और आपके पास कितने इंडिविजुअल जो DIMENSIONS हैं वो कितने हैं, सेवन हैं, जो मैं आपको हमेशा कहता हूँ M L T plus late, जो याद करने की टेक्निक है, शॉर्ट ट्रिक है। अब एम एल टी तो डायरेक्ट है, मास लेंथ टाइम, इनके डायमेंशन एम एल और टी ही है। एल मतलब ल्यूमिनस इंटेंसिटी, इसका डायमेंशन है सी डी, कैंडेला। ए माने अमाउंट ऑफ सब्सटेंस, इसकी यूनिट होती है मोल। टी माने टेम्परेचर, टेम्परेचर की यूनिट होती है केल्विन। ई माने इलेक्ट्रिक करंट, इसकी यूनिट होती है एम्पियर। तो ये सेपरेट DIMENSIONS हैं या UNITS की शक्ल में भी कह सकते हो आप इनको, ठीक है। तो कई जगह पे तो देखो आपको यूनिट दिख रही है, कई जगह पे सिंबल दिख रहे हैं। लाइक यहाँ पे आपको UNITS दिख रही हैं, यहाँ पे आपको सिंबल दिख रहे हैं। तो ये सारे इंडिविजुअल हैं। अब इनका कौन सा कॉम्बिनेशन सेट बैठता है किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को एक्सप्लेन करने के लिए, वो उस फिजिकल क्वांटिटी के लिए उसके DIMENSIONS बन जाते हैं। जैसे कि हमने कहा था, डेंसिटी के एग्जांपल ले लेते हैं। अब शायद उस वीडियो में लिया था इसका एग्जांपल या नहीं, अब ले लेते हैं। डेंसिटी आपको पता है, डेंसिटी, सिंपल डेंसिटी क्या होती है, मास अपॉन वॉल्यूम, है ना, मास अपॉन वॉल्यूम, ये होती है डेंसिटी। क्लियर। तो मास के अंदर, मास के अंदर क्या आ जाएगा, एम आ जाएगा, क्योंकि मास की जो यूनिट है वो केजी और मास इज अ, मास इनमें से क्या है, मास है, लेंथ है, टाइम है, लाइट की इंटेंसिटी है, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस है, टेम्परेचर है, या फिर करंट है। देखो ये बहुत कम यूज होने वाला है आपके। उसके बाद नेक्स्ट ये दो रेयर हैं, मेनली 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 आपका इनसे ही काम चल जाएगा। तो आप फटाफट से इनमें चेक कर लिया करो कि मास क्या है। तो सिंपल मास तो मास ही है, तो इसका डायमेंशन क्या हो गया, एम। वॉल्यूम क्या है, वॉल्यूम तो यहाँ पे लिखा नहीं हुआ, इट मींस वॉल्यूम को अगर आप सोचो तो वॉल्यूम कैसे निकलती है, वॉल्यूम की यूनिट आपको कहा था कि अगर फंस जाओ तो यूनिट पे ध्यान दिया करो। यूनिट क्या होती है, मीटर क्यूब या सेंटीमीटर क्यूब, है ना। ऐसा यूनिट क्या होती है, मीटर क्यूब, हमने सीखा है टेंथ क्लास के अंदर। तो मीटर क्यूब और मीटर क्या होता है, लेंथ। इट मीन्स वॉल्यूम में लेंथ की क्यूब है, लेंथ की क्यूब है। अब इसको एक साथ मर्ज करें तो ये क्या बनेगा, एम, एल को ऊपर लेके जाएंगे, नीचे थ्री था तो ऊपर जाके माइनस थ्री।
ये बन गया, ठीक है। और हमें आदत है एम एल टी तीनों लिख करके आने की, तो आप इसको अगर ऐसे लिखोगे तो थोड़ा और अच्छे से लिखें। एम के ऊपर कुछ भी नहीं है, इसको आप वन कह दो, एल के ऊपर माइनस थ्री है ही, टी नहीं था फिर भी जानबूझ करके लिखा, तो ये होके भी नहीं है, जस्ट इसका नाम है बट इसका कोई काम नहीं है यहाँ पे, इसकी पावर क्या है, ज़ीरो, ताकि हम देख पाएँ मास का इसमें एक कंपोनेंट है, लेंथ के इसमें थ्री कंपोनेंट है, क्यूब है लेंथ की, बट वो है कहाँ, डिनोमिनेटर में, टाइम का इसमें कोई रोल नहीं है। तो ये देखो कि क्या यहाँ से आपको इन्फॉर्मेशन मिल रही है कि डेंसिटी क्या होती है, डेंसिटी में मास आता है, लेंथ की क्यूब आती है, बट वो आती है डिनोमिनेटर में। क्या ये बात सही है? एब्सोल्युटली करेक्ट है। ओके, तो ये सारा डायमेंशन लिखने का एक रीकैप था कि फॉर एग्जांपल की कहानी अब तक, और हमने इसकी एप्लीकेशंस करनी स्टार्ट कर दी थी कि अगर अपने डायमेंशनल, अ, किसी भी फिजिकल क्वांटिटी के DIMENSIONS रीड करना सीख जाते हैं तो उससे क्या क्या फ़ायदा क्या है हमें। तो फ़ायदा ये था, दूसरा फ़ायदा ये एक्चुअली, पहला फ़ायदा ये था कि हम किसी भी इक्वेशन की कंसिस्टेंसी को चेक कर सकते हैं, जो कि हमने लास्ट वीडियो के अंदर ये काम किया हुआ है। क्लियर? कि आप चेक कर सकते हो इक्वेशन सही है या नहीं है, क्योंकि वहाँ पे अपने प्रिंसिपल भी डिस्कस किया था, प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी। कोई क्वांटिटी किसी और क्वांटिटी में तभी ऐड हो सकती है जब दोनों के UNITS, दोनों के DIMENSIONS सेम हो या दोनों ही डायमेंशन लेस हो। क्लियर? तो to have a better idea I would suggest to first watch that video then come to this video. तो अपने स्टार्ट करते हैं इसके अंदर कि अब हमारे पास नेक्स्ट टारगेट है कि to find relation among physical quantities. ये जो हेडिंग लिखी है इसका मीनिंग क्या है, जैसे आपने फॉर्मूला सीखा हुआ है ना, जैसे ये डेंसिटी का फॉर्मूला था मास अपॉन वॉल्यूम, इस तरह कई सारे फॉर्मूले हमने सीखे हैं। वो सारे फॉर्मूलों का आइडिया, उन सारे फॉर्मूलाज का आइडिया हम ले सकते हैं कि कैसा सा फॉर्मूला बनना चाहिए, कैसा सा कोई रिलेशन बनना चाहिए, जस्ट किसकी हेल्प से, DIMENSIONS की हेल्प से। तो मैंने आपको पहले ही बताया था कि ये इस चैप्टर का थीम है, सोल टॉपिक है कि DIMENSIONS क्या हैं, डायमेंशन का क्या रोल है, और इस टॉपिक में से एक क्वेश्चन 110% बनेगा ही बनेगा। ओके, तो कैसे निकाल सकते हैं अपने रिलेशन फिजिकल क्वांटिटीज़ के बीच में, एक एग्जांपल लेते हैं और वही हमारा एक ट्रेडिशनल एग्जांपल लेते हैं। हर बुक के अंदर हर जगह पे ये एग्जांपल डिस्कस किया होता है, तो हम भी ज़्यादा परेशान ना होते हुए यही एग्जांपल लेते हैं। फॉर एग्जांपल एक रिजिड सपोर्ट है, लाइक वॉल है, उसके साथ अपन एक पेंडुलम, पेंडुलम देखा ना तुमने कि एक थ्रेड है, उसके साथ अपन ने एक कोई भी मास का बॉल अटैच कर दिया, ठीक है। और सपोज इसका मास है एम, इस थ्रेड की लेंथ है एल। अब इसको हम कुछ दूर ले जा करके छोड़ देते। जब छोड़ देंगे तो क्या होगा, ये, ये इधर आएगा पहले, है ना, फिर इधर से इधर चला जाएगा, फिर वापस आएगा, मतलब ये ओसिलेट करता रहेगा, ओसिलेशन होने स्टार्ट हो जाएंगे इसके, ठीक है, लाइक ये है, तो ये इस तरह से ओसिलेशन होने इसके स्टार्ट हो जाएंगे। अब इस ओसिलेशन का टाइम पीरियड, इस ओसिलेशन का टाइम पीरियड कि मतलब एक बारी यहाँ से लेकर के यहाँ तक आने में एक कंप्लीट ओसिलेशन मीन पोजीशन से दूर जाके वापस मीन पोजीशन पे आने का जो टाइम है वो कितना टाइम लगता है, अगर उसका फॉर्मूला निकालना हो हमें, किसका फॉर्मूला निकालना है, टाइम पीरियड का, ठीक है। पहली बात तो हो सकता है कि सिचुएशन ही क्लियर ना हुई हो, तो उसको थोड़ा सा क्लियर करते हैं कि हमारे पास एक पेंडुलम है, पेंडुलम की कुछ लेंथ है एल और कुछ मास है इसका, इसको बोलते हैं बॉब, बॉब का कुछ मास है एम, क्लियर। अब अपन ने क्या किया, इसको थोड़ा सा डिस्प्लेस किया और डिस्प्लेस करके इसको छोड़ दिया, छोड़ दिया। अब ये किसके अंडर motion कर रहा है, अंडर द ग्रेविटी। तो जो भी इसके पास एक्सेलरेशन होगा वो कौन सा होगा, acceleration due to gravity जी, जिसकी वैल्यू हमें पता है 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर होती है, पता है ये सारी चीज़ें, ठीक है जी। तो अब ये कितना फास्ट मूव करेगा, क्योंकि जितना ज़्यादा फास्ट मूव करेगा उतना टाइम कम लगेगा इसको एक राउंड कंप्लीट करने में। तो हमें क्या पता कितना टाइम लगेगा इसको, देखो बिल्कुल अननोन सी है हमारे लिए सारी चीज़ें, बट बिल्कुल ईजी तरीके से हम खुद, हम खुद आज इसका फॉर्मूला बना सकेंगे just with the help of DIMENSIONS। तो अभी कुछ बातें शायद समझ में नहीं आ रही, बट सुनते रहो इसको, 5-10 मिनट के बाद सारी बातें समझ में आएंगी और प्राउड भी महसूस होगा कि हम जो फॉर्मूला याद रखते थे, याद रखने में भी टेंशन लेते थे, आज फॉर्मूला हम खुद बना लेंगे, ठीक है। आओ स्टार्ट करते हैं। जो इसका टाइम पीरियड है, सपोज उसको मैं सिंबल दे देता हूँ टी। इसका क्या फॉर्मूला है वो मैं निकालना चाह रहा हूँ, फॉर्मूला बनाना चाह रहा हूँ, ठीक है। अब जो इसका टाइम पीरियड है, पहले आपको पता होना चाहिए कि ये टाइम पीरियड किस किस पर डिपेंड करेगा, तो वो आपकी हेल्प थोड़ी सी मैं कर देता हूँ कि इसका जो टाइम पीरियड है वो किस किस पर डिपेंड करेगा। एक तो देखो ये मास पर डिपेंड करेगा, क्योंकि मास जितना ज़्यादा होगा उतना फिर टाइम पीरियड पे अफेक्ट पड़ेगा। लेंथ पे भी डिपेंड करेगा, और किस पर डिपेंड करेगा, इस एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी पे, ठीक है। इन तीन चीज़ों पर डिपेंड करेगा। तो आपको अब करना क्या है, ये हमारी तैयारियां पूरी होगी, अब अपने काम शुरू करते हैं। हमने क्या देखा कि T will depend on mass, T will depend on length, T will depend on acceleration due to gravity. Depend करने के लिए सिंबल यूज करते हैं अपने प्रोपोर्शनल का। अब माइंड में क्वेश्चन आ सकता है कि सर प्रोपोर्शनल तो दो सीखे थे, एक डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, एक इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, आपने डायरेक्टली ही क्यों लिया, इन्वर्सली क्यों नहीं लिया? तो देखो मुझे नहीं पता कि डायरेक्टली डिपेंड करेगा या इन्वर्सली डिपेंड करेगा। डायरेक्टली भी किस पे डिपेंड करेगा, सिर्फ मास पे डिपेंड करेगा या मास की स्क्वायर पे डिपेंड करेगा। जैसे मैं आपको याद करवाऊँ, 10th क्लास में आपने पढ़ा था Joule's law of heating, H proportional to I square, H proportional to R, H proportional to T.
अब ये हीट जो है रेजिस्टेंस टाइम डिपेंड तो तीनों पर डायरेक्टली कर रही है, बट इस पे इसकी स्क्वायर पे कर रही है, इन दोनों की पावर वन पे कर रही है, है ना, जरूरी थोड़ी है अगर इसकी पावर टू पे कर रही है तो इन दोनों की टू पावर पे कर रही होगी। तो अभी हमें एक चीज़ तो ये कि हम पहले ऐसी चीज़ें पढ़ते थे और इनको याद रखते थे, इस पर भी जोर आता था जो चीज़ें पहले बना रखी हैं। अब हम खुद ये फॉर्मूला बनाने वाले हैं। अब मुझे नहीं पता ये डायरेक्टली है, इन्वर्सली है, इसकी कितनी पावर पे इसका डिपेंडेंस है, कुछ भी नहीं पता। तो मैं सब मानता हूँ, मान लेता हूँ क्या कि इसकी कुछ ए पावर पे डिपेंड करता है ये, इसकी कुछ बी पावर पे और इसकी कुछ सी पावर पे, ठीक है। तो बच्चा कहता है सर आंसर तो अभी भी नहीं दिया, डायरेक्टली क्यों लिया, इन्वर्सली क्यों नहीं लिया। तो सुनो, अब अगर जो अपने टेक्निक यूज़ करेंगे उसके बाद आंसर ऑटोमेटिकली सही आएगा। देखो अगर ये डायरेक्टली डिपेंड करता होगा तो इस ए का आंसर प्लस में आ जाएगा। अगर इसका रिलेशन इन्वर्सली आना होगा, सुनो, अगर इसका डिपेंडेंस इन्वर्सली आना होगा, सपोज मास जो है वो टाइम पे इन्वर्सली डिपेंड करता है, बट मैंने तो गलती से यहाँ पे क्या ले रखा है डायरेक्टली, तो ऑटोमेटिकली इसका आंसर, इस ए का आंसर किसमें आ जाएगा, नेगेटिव में। और आपको पता है पावर अगर ऊपर नेगेटिव है तो उसको पॉजिटिव कराने के लिए कहाँ जाना पड़ेगा, नीचे। होप आपको बातें समझ में आ रही हैं, नहीं समझ में आ रही तो भी बिल्कुल टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, बस देखते रहो। जब ये क्वेश्चन खत्म कर लेंगे ना अपने, तो अब अपने को समझ में आएगा। फिर कुछ एक प्रॉब्लम भी करके देखेंगे इस पर, तो अपने को सिचुएशन बिल्कुल हंड्रेड एंड टेन परसेंट क्लियर हो जाएगी। अभी मैंने मान लिया कि इस पे इस पर डिपेंड करता है, कितनी कितनी पावर पर डिपेंड करता है, ए बी सी। तीनों को डायरेक्टली क्यों लिया, क्योंकि इन्वर्सली भी इंक्लूडेड है। अगर इनकी पावर माइनस में आ जाएगी तो ये डायरेक्टली वाला इन्वर्सली में चला जाएगा। ठीक है, होपफुली आपको समझ में आया। अब इन तीनों को अगर अपन कंबाइन करें, लाइक जैसे उसको कंबाइन करते थे, बड़ा अच्छा एग्जाम्पल बन गया वो हमारे लिए। H proportional to I square, H proportional to R, H proportional to T। फिर अपने क्या कहते थे, H proportional to I square R T, और फिर अपन कहते थे प्रोपोर्शनल का साइन जाएगा, इक्वल टू का आएगा, तो साथ में एक कांस्टेंट लाएगा, और इस बारी वो कांस्टेंट के आएगा। ठीक है, टेंथ के अंदर ये सारी बातें अपन ने करी हुई हैं। तो H is equal to K I square R T करते थे। फिर अपन क्या कहते थे कि के की वैल्यू तो वन है जी, तो के अगर वन है तो फॉर्मूला बन गया H is equal to I square R T. तो जैसे ये करते थे ना, बस उसी, उसी सेंस ऑफ नॉलेज की हमें ज़रूरत है। तो हम क्या कर रहे हैं, हमने ये देख लिया कि टी इसकी पावर इतनी, इसकी पावर इतनी, इसकी पावर इतनी पर डिपेंड करता है। तो कलेक्टिवली टी किस पर डिपेंड करेगा, एम की पावर ए, एल की पावर बी और जी की पावर सी पर डिपेंड करेगा। अगर इस प्रोपोर्शनल को जाना है तो यहाँ पे किसी कांस्टेंट को आना पड़ेगा, और वो कांस्टेंट कोई भी हो सकता है। मान लो मैंने ले लिया के, के क्यों लिया, कुछ और ले लो जो तुम्हारा मन करे, बट आप मेंशन करेंगे ज़रूर कि what is K here. K is constant of proportionality.
ठीक है, प्रोपोर्शनैलिटी का कांस्टेंट है क्योंकि प्रोपोर्शनैलिटी का साइन, ये बात आप याद रखो हमेशा कि जब भी प्रोपोर्शनैलिटी का साइन जाएगा, इक्वल टू का आएगा, तो हमेशा साथ में एक कांस्टेंट लाएगा और वो कांस्टेंट हर बार अलग-अलग आएगा। ठीक है, ये पूरी क्लास, पूरी इलेवन ट्वेल्थ physics के अंदर ये सारी, सारी physics के अंदर ये बात चलेगी और याद हो जाएगी तुम्हें। टॉपिक से शायद थोड़ा भटक गए अपने, कर क्या रहे थे, फॉर्मूला बना रहे थे टाइम का, उसमें एम भी आएगा, एल भी आएगा, जी भी आएगा, बट हमें नहीं पता कैसा, किस शक्ल में आएगा, तो हम वो शक्ल ढूंढ रहे हैं। और हमने कहा था DIMENSONS हमें हेल्प करेगा वो शक्ल ढूँढने में। अब DIMENSONS कैसे हेल्प करेगा, हमें क्या करना है, हमें ये पता है, हमने क्योंकि फर्स्ट एप्लीकेशन करी तो हमें ये पता है कि, वेट अ मिनट, हाँ, हमें ये पता है कि दोनों साइड्स, दोनों साइड्स तभी इक्वल हो सकती हैं जब दोनों का डायमेंशन इक्वल हो। और हमें पता है कि ये तो हमने सही लिखा है, इट मीन्स दोनों साइड इक्वल हैं, इसका मतलब दोनों तरफ DIMENSONS क्या होंगे, इक्वल। अब आप क्या करो, हर किसी के डायमेंशन लिख दो। टाइम का डायमेंशन क्या होगा, टी। जो डायमेंशन से न्यू है, मतलब जिन्होंने थोड़ी बहुत प्रैक्टिस नहीं करी कल के वाले सेशन की भी, वैसे आप कल वाले सेशन की प्रैक्टिस करोगे, जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतनी ज़्यादा आपको डायमेंशन क्लियर होंगे। बट अगर इनकेस नहीं भी करी तो आपको मैंने अभी भी एक, अ, सीरीज़ बना करके दी थी ना, यहाँ लिख देता हूँ वापस, एम एल टी, मेनली यही है, मास, चलो ब्रैकेट नहीं लगाते एक बारी, मास, लेंथ, टाइम, और जो अगर यूज़ हो सकता है तो वो केल्विन या एम्पियर। इसके अलावा मोल और कैंडेला अभी आपके यूज़ होने वाली चीज़ें नहीं है, पता होनी चाहिए। मे बी इन केस आपके किसी एग्जाम में किसी टेस्ट में पूछा जाए तो ऐसा नहीं कहना कि सर, सर ने तो कहा था कि पूछा नहीं जाएगा तो आपने दिया कैसे दिया। मोस्ट ऑफ द केस 99.99% में इसी से काम चल जाएगा आपका। ठीक है, डायमेंशन लिखते हैं अब अपने, के, अ, टी के डायमेंशन क्या हो गया, टाइम। ओके, अब इधर आए, ये क्योंकि ये कांस्टेंट है और जो भी ये कांस्टेंट है ये डायमेंशनलेस है, तो इसका कोई डायमेंशन नहीं है, तो इसके डायमेंशन लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, नहीं लिखेंगे, छोड़ो। अब आगे चलते हैं। एम, एम क्या था, मास। मास का डायमेंशन क्या होता है, एम, उसकी पावर ए। बस जो दिख रहा है करते जाओ, फालतू एक्स्ट्रा में दिमाग को दौड़ाना नहीं, परेशान नहीं करना। एल, एल माने लेंथ, लेंथ का डायमेंशन क्या है, कैपिटल एल, एल, एल की पावर बी।
जी, जी क्या था? एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, है ना, metre per second square, metre per second square. तो इसकी यूनिट में आपको दिख रहा है एक कंपोनेंट किसका आ रहा है, मीटर, मीटर माने लेंथ, और दो आ रहे हैं अपॉन में सेकंड, सेकंड माने टाइम। तो देखो इसमें क्या आएगा, ऊपर लेंथ और नीचे टाइम की स्क्वायर, और पूरे की पावर कितनी है, सी। बिल्कुल आराम आराम से, धीरे धीरे, कोई भी टेंशन नहीं लेनी। यहाँ पे पावर बार लिखी, यहाँ पे अंदर लिख दी, ऐसा क्यों? क्योंकि सिंपल थी, अब इस पावर को थोड़ा सॉल्व करना पड़ेगा, है ना। इसको अगर आप देखो तो ये बना m की पावर a, L की पावर b, ठीक है, और ये क्या बनेगा, ये बन जाएगा L, इस t को ऊपर लेकर आऊं तो ये बनेगा t की power minus two whole power c। आराम आराम से करते हैं, अपने को कोई जल्दबाजी नहीं है इसको करने की, हमें कंसेप्ट क्लियर करना है अपना। तो ये m की power a as it is, यहाँ पे ये t तो चल ही रहा है देखो, क्योंकि ये तो सिंप्लीफाइड है already. L raise to power b, अगर इस c को यहाँ पे हम डिस्ट्रीब्यूट करें पावर में, तो आपको पता है ना, कोई भी पावर हो, होल पावर अगर m है तो ये कैसे डिस्ट्रीब्यूट होती है, a raise to power m times b raise to power m, ऐसे डिस्ट्रीब्यूट होती है। तो ये c डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी कैसे, L raise to power c और t raise to power minus two c. ये कैसे हुआ, अगर a raise to power m raise to power n हो तो ये क्या हो जाता है, a raise to power m n, इनका मल्टीप्लाई, तो माइनस टू इंटू सी क्या बन गया, माइनस टू सी। ओके, अब अपने देखो ये m है, ये L है, ये भी L है और ये T है, तो सब एक एक बारी आ रहा है, बस L जो है वो दो बारी आ रहा है, L जो है वो दो बारी आ रहा है। तो आप क्या कर सकते हो, उनकी पावर को ऐड कर सकते हो, है ना। तो ये क्या बनेगा, इधर एक बारी T है, इधर अब एक बारी पूरे सबको एक ही ब्रैकेट में लिखते हैं। यहाँ पे m, m की पावर है a, L की पावर b भी है और L की पावर c भी है, तो L की पावर क्या हो जाएगी, b प्लस c, और T की पावर क्या हो जाएगी, माइनस टू सी। ओके, तो ये क्लियर आपको विजिबल हो रहा होगा, नहीं विजिबल हो रहा तो मैं इसको यहाँ लिख देता हूँ कि T is equal to m raise to power a, L raise to power b plus c, T raise to power minus two c. अब आप कंपेयर करके देखोगे पावर्स को, यहाँ पे तो देखो एम एल टी तीनों है, M L T, M L T, ये तीनों है, यहाँ पे तो नहीं है, यहाँ पे तो नहीं है। तो आप क्या करो, अगर जानबूझ के ज़बरदस्ती बनाना चाहो तो कैसे बनाओगे, जैसे अपने आज ही एक एग्जाम्पल किया था, तो जानबूझ के बनाना भी चाहो तो आप क्या लिखोगे, एम की पावर ज़ीरो, एल की पावर ज़ीरो और टी की पावर वन।
is equal to M की पावर ए, एल की power B plus C and T raise to power minus two C. अब आप क्या करो, इंडिविजुअली पावर्स कंपेयर कर लो, एम की एम के साथ, एल की एल के साथ, टी की टी के साथ। ओके, तो हम पावर्स कंपेयर करने वाले हैं अब तीनों की इंडिविजुअली। नाउ कंपेयरिंग एक्सपोनेंट्स या पावर्स, कुछ भी आप कह सकते हो, मैं एक्सपोनेंट्स कह देता हूँ, थोड़ा अच्छा वर्ड है, ठीक है। अब अपने कंपेयर करें वन बाय वन, तो देखो पहले अगर एम की बात करें फॉर एम, तो आपके पास एक रिलेशन आएगा, इसकी पावर है ज़ीरो, इसकी पावर है ए, तो आपके पास रिलेशन क्या आया, ए की वैल्यू है ज़ीरो, ठीक है। सेकेंड क्वांटिटी फॉर एल, अब देखो एल की कंपेयर कर सकते हो या टी की कंपेयर कर सकते हो। मैं पहले टी की कंपेयर कर लेता हूँ। टी की कंपेयर क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि एल में देखो दो हैं, बी और सी, और टी को कंपेयर करूंगा तो सिर्फ सी है, इसके अंदर वैल्यू इजीली निकल जाएगी। तो मैं पहले किसकी वैल्यू, किसकी पावर कंपेयर कर लेता हूँ, टी की, ठीक है। तो इसकी पावर है माइनस टू सी इस तरफ और इस तरफ कितनी है वन, तो minus two C is equal to one, तो ये माइनस टू उधर जाएगा तो सी की वैल्यू निकल के आएगी कितनी, minus one by two. Simple maths है। अब सी की वैल्यू हमारे पास आ गई। अब अपने इसकी एल की वैल्यू कंपेयर करते हैं, थर्ड कंपैरिजन करते हैं फॉर एल। बिल्कुल धीरे धीरे आराम से, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, बहुत आसान टॉपिक है। एल की पावर यहाँ पे क्या है, बी प्लस सी, और यहाँ पे कितनी है, ज़ीरो। क्या आपको बी की वैल्यू पता है? नहीं। ए की और सी की पता है, सी हमारे काम का है। सी की वैल्यू को आप डालो जरा यहाँ पे, क्या आएगा, यहाँ पे डालोगे माइनस वन बाई टू, तो plus minus minus one by two equal to zero. अब ये B minus one by two equal to zero है, ये टू है, थोड़ी शक्ल इसकी सही करते हैं हमने। जब ये माइनस वन बाई टू उधर जाएगा तो B will become plus one by two. Okay, तो हमारे पास ए की वैल्यू आ गई, हेयर इट इज, बी की वैल्यू आ गई, हेयर इट इज, और सी की वैल्यू आ गई, हेयर इट इज। सब वैल्यू यहाँ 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 पे हमें मिल गई। अब मैं इसको थोड़ा सा सफाया कर देता हूँ और अब आगे काम शुरू करते हैं। अब हम याद करेंगे कि हमने कुछ चंद मिनटों पहले एक फॉर्मूला बनाया था, एक फॉर्मूला बनाया था, उसके अंदर हमने ये इमेजिन किया था कि टाइम जो है इस पे भी डिपेंड करेगा, इस पे भी डिपेंड करेगा, इस पे भी डिपेंड करेगा। हमें नहीं पता था कितनी पावर ऊपर या नीचे, तो हमने ए बी सी मान लिया था। अब वो टाइम है कि हम इसका फॉर्मूला बना लें, क्योंकि हमारे पास ए, बी और सी की वैल्यू आ चुकी है। हम इसमें रख देते हैं ये values. T is equal to K ए, ए की वैल्यू कितनी है? ज़ीरो। किसी भी चीज़ की वैल्यू ज़ीरो क्या होती है? वन, मतलब ये खत्म हो जाएगा फैक्टर। चलो अब नेक्स्ट की बात करते हैं, एल। एल, एल की पावर कितनी आई? बी। बी का आंसर कितना है? One by two. Power one by two का मतलब समझते हो आप? अंडर रूट। अंडर रूट को क्या कहा जाता है? Power one by two. G, G माने एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, उसकी पावर सी और सी की power minus one by two. देखो वन बाई टू मतलब अंडर रूट और माइनस वन बाई टू का मतलब नीचे डिनोमिनेटर के अंदर अंडर रूट। फिर कह रहा हूं मैं, बहुत आसान काम है, बिल्कुल पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है, कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। ये चला जाएगा, ये बन गया रूट एल और वो नीचे जाके रूट जी। तो क्या है, इसके ऊपर एक कॉमन रूट ले सकता है? बिल्कुल ले सकते हैं। तो हमारे पास आ जाएगा के, इकट्ठा रूट ले लेते हैं एल ओवर जी। ये बन गया फॉर्मूला। तो हमारे पास फॉर्मूला आ गया। अभी भी, अभी भी हो सकता है कि मन में डाउट चल रहा हो कि ये ठीक है, समझ में आ रहा है क्या कर रहे हैं, दोनों तरफ हमने डायमेंशन लिख दिए, डायमेंशन लिखने के बाद हमने क्या किया, इसको कहेंगे डायमेंशनल एनालिसिस। डायमेंशनल एनालिसिस किया, एनालाइज किया कि किसकी वैल्यू कितनी आनी चाहिए और एनालाइज करके हमारे पास ये कुछ आ गया। बट ये चल क्या रहा है? तो ये क्या चल रहा है, ये क्वांटिटीज़ के बीच में रिलेशन निकालना चल रहा है। हमें टी का फॉर्मूला नहीं पता था, ठीक है, टी का फॉर्मूला पता ही नहीं था कि टी में क्या क्वांटिटी आएगी, क्या क्वांटिटी नहीं आएगी, कौन सी ऊपर आएगी, कौन सी नीचे आएगी, किसकी पावर कितनी आएगी। तो हमने आइडिया से माना था। देखो हमने एम को लिया था, एल को भी लिया था, जी को भी लिया था और सबको ऊपर लिया था। पर जब इसको सॉल्व करके देखा तो सब सच सामने आ गया। हमें पता चला कि मास का कोई रोल नहीं है, तो हम जिस भी क्वांटिटी ऐसी किसी क्वांटिटी एक्स्ट्रा को लेंगे, यहाँ से तीन बातें सीखने वाली हैं। क्या कि हम किसी एक्स्ट्रा क्वांटिटी को अगर ले लेंगे कंसिडरेशन में तो उसकी पावर ऑटोमेटिकली जीरो बन जाएगी। देख लो, हमने गलती से लिया था एम, जिसकी पावर जीरो बन गई, फॉर्मूले ने हमें समझा दिया, डांट दिया कि भाई तुमने जो लिया वो गलत लिया, इसकी पावर तो जीरो कर दूंगा मैं। फिर जो आपने डायरेक्टली लिया था, सही लिया था, तो उसको आपको पता चल जाएगा कि हाँ सही है, उसकी पावर प्लस में ही आएगी और उसका आंसर मिल जाएगा आपको। एक हमारे माइंड में डाउट था कि जी ये जो भी क्वांटिटी है सारी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल क्यों है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल क्यों नहीं है। तो देखो जी इन्वर्सली प्रोपोर्शनल आना था, तो इसलिए इसकी पावर किस में निकाल दी गई, निकाल दी गई मतलब हमारे हाथ में नहीं है, निकली किस में निकली, माइनस में, माइनस वन बाय टू। ऑटोमेटिकली ये इस फॉर्म में एडजस्ट हो गया। और अगर मैं तुम्हें सही फॉर्मूला बताऊं, कि ये तो हमने मेहनत से निकाला, हम गूगल भी तो कर सकते थे, बुक में भी तो ढूंढ सकते थे किसी पेंडुलम का टाइम पीरियड का क्या फॉर्मूला होता है, तो वो आपको मिलता it is 2 pi under root L by G. Actual formula ये होता है। तो आप देखो कितना करीब हो इस फॉर्मूला के। ये तो गूगल करके आपने निकाला, आपके पास वहाँ पे रीज़न थोड़ी कि ये फॉर्मूला क्यों है। आपको ये पता चलेगा कि ये फॉर्मूला है, आप इसमें वैल्यू डाल सकते हो, आंसर निकाल सकते हो। बट आपको पूछ लिया कि डिराइव द फॉर्मूला, कुछ नहीं कर सकते हम वहाँ पे। बट हाँ, डायमेंशनल एनालिसिस हमें आता है तो हम यहाँ तक पहुँच सकते हैं। देखो यहाँ पे ये क्या कह रहा है, कांस्टेंट है, इस कांस्टेंट की वैल्यू हमें नहीं पता, और डायमेंशनल एनालिसिस का ये एक ड्रॉबैक है कि हम कांस्टेंट की वैल्यू नहीं निकाल पाते। ओके, वो हमें एज पर द सिचुएशन देखना पड़ता है कि कांस्टेंट की वैल्यू क्या होगी। क्लियर? तो कांस्टेंट तो नहीं निकला, बट आप देखो कि सेम यही फैक्टर है और ये एक कांस्टेंट है, क्योंकि पाई एक कांस्टेंट है, 2 एक कांस्टेंट है, तो ये है कांस्टेंट ही, बस इसमें और इसमें इतना फ़र्क है कि इसके अंदर कांस्टेंट के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं है। क्लियर? तो बड़ी खुशी मिलती है हमें जब ऐसा अगर आप करते हैं और सही फॉर्मूला निकल जाता है। तो हमने कहा था ना अगर करेंगे तो एक प्राउड मोमेंट मिलेगा, तो this is the proud moment कि हमने अपनी मेहनत से पहली बार ज़िंदगी में कोई एक फॉर्मूला निकाला, जो हमने फॉर्मूला, हमने फॉर्मूला सीख करके न्यूमेरिकल करने वाला काम किया अभी तक, है ना। ये पहली बार है कि जब हमने फॉर्मूला निकाला है, और वो भी इस तरह से DIMENSIONS की हेल्प से। होपफुली समझ में आओगा। काफ़ी धीरे धीरे करवाया मैंने, और अगर आपको लग रहा हो कि स्पीड काफ़ी कम है तो आप वीडियो की स्पीड को थोड़ा सा इंक्रीज़ करके 1.25, 1.5, 1.75, 25, अ, 2 क्रॉस 25 तो है नहीं, जिस पर भी आपको ईजी लगे उस पर देख सकते हो, जो मैंने आपको पहले भी कई बार कहा है। और बस मेरे तरफ से ये रहता है कि आपका कोई भी कॉन्सेप्ट नहीं छूटना चाहिए, और कोई भी किसी भी लेवल का बच्चा क्लास में बैठा हो, फर्स्ट क्लास देख रहा हो, सेकंड क्लास देख रहा हो, फर्स्ट क्लास का बच्चा नहीं, फर्स्ट टाइम ये वीडियो देख रहा हो, सेकंड टाइम वीडियो देख रहा हो, तो उससे हर चीज़ें क्लियर हो जाएं, बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर। ओके, तो इसको रैप अप करते हैं और अब इस पर कुछ एक क्वेश्चंस करके देखते हैं जस्ट टू चेक कि हमें समझ में कितना आया है। सो, जैसे कि एक और क्वेश्चन है ये, इसके अंदर क्या कहा है, अ, मैंने पूरी लैंग्वेज तो नहीं लिखी, कुछ एक मेन चीज़ें लिख दी इस क्वेश्चन की, और लैंग्वेज मैं अब आपको समझा देता हूँ। देखो क्या कहा है इसके अंदर, इसके अंदर आपको दिया गया है कि एक रिजिड सपोर्ट है, उसके साथ एक स्प्रिंग बांध रखा है, स्प्रिंग के साथ एक मास बांध रखा है, ठीक है। तो आप कैसे इमेजिन कर सकते हो कि हमारी जो छत है उसके साथ एक स्प्रिंग लटक रहा है, उसके साथ एक कोई मेटल की बॉल लटक रही है, ठीक है। अब होगा क्या, उस बॉल को अगर आप थोड़ा सा अपनी पोजीशन से डिस्प्लेस करके छोड़ दोगे तो क्या होगा, क्योंकि स्प्रिंग लगा हुआ है तो वो इस तरह से motion करना स्टार्ट कर देगा अपनी पोजीशन से टू एंड फ्रो। इसे अपने कहते हैं S H M, simple harmonic motion. इसकी डिटेल स्टडी है हमारे पास सिलेबस में।
जब आएगी तब करेंगे। फिलहाल हमें ये कहा है कि जब ये इस तरह से वाइब्रेशन motion करेगा तो जैसे भी पेंडुलम में कर रहा था, सेम अब इसमें भी करेगा। तो उन्होंने कहा कि इसका एक फॉर्मूला किसी बच्चे को मिला, उसने बताया कि इसका टाइम पीरियड का फॉर्मूला होता है T is equal to two pi M by K. अब इसमें से आप टू को जानते हो, पाई को जानते हो, एम और के क्या है, इसकी इंफॉर्मेशन इन्होंने, इसकी भी इंफॉर्मेशन हमें दी है। एम क्या है, मास केजी में होता है। के क्या है, मास भी हमें फिर भी पता था। के क्या है, फोर्स कांस्टेंट। के क्या है, फोर्स कांस्टेंट, और इसकी यूनिट अपने को दे रखी है इसने न्यूटन पर मीटर। क्लियर? आपको सिचुएशन दी, आपको फॉर्मूला दिया, फॉर्मूला के अंदर जो क्वांटिटीज हैं उनकी इंफॉर्मेशन दी, उनका नाम, उनकी UNITS. अब करना क्या है, आपके पास दो टारगेट दिए हैं इसने। क्या टारगेट दिए हैं इसने? फर्स्ट टारगेट इसने ये दिया है कि you have to prove कि ये फॉर्मूला रॉन्ग है। उसने कहा है कि prove that this formula is incorrect, ये फॉर्मूला इनकरेक्ट है। डायमेंशनली आपको ये बात प्रूव करनी है और कोई दूसरा तरीका भी नहीं आपके पास कि आप बताओ ये फॉर्मूला गलत है। ठीक है। दूसरी बात, क्योंकि अगर ये गलत है तो आपको फिर नया फॉर्मूला बनाना भी है। तो दो क्वेश्चंस, दो टारगेट्स हमारे पास हैं। अब वन बाय वन स्टार्ट करते हैं। पहला टारगेट ये है कि we have to prove this formula as incorrect. तो ये हमारी एक्चुअली फर्स्ट जो एप्लीकेशन थी ना, उसका क्वेश्चन बन गया। कैसे? आपको पता है कि फॉर्मूला करेक्ट होने के लिए क्या होना चाहिए, दोनों तरफ, दोनों तरफ के जो डायमेंशन है वो इक्वल होने चाहिए, बराबर होने चाहिए। लाइक ये टी है, टी माने क्या है, टाइम पीरियड कहा उसने, तो इसके DIMENSIONS, टी के DIMENSIONS क्या होंगे, टाइम ही होगा। आपको बताया ना डायमेंशन आपने कहाँ से उठाने हैं, दिमाग में बस ये उठा, बना लिया करो, M L T kelvin ampere, बस मेनली यही सीरीज आपके काम आएगी। वो दो और हैं वैसे, है ना, एक कैंडेला और एक मोल, ये आपके बहुत रेयरली काम आने वाले हैं। अब आप देखो टू पाई, इसका आपको डायमेंशन पता लग गया, टू का डायमेंशन होता नहीं, कांस्टेंट है, पाई का डायमेंशन होता नहीं, एम, एम मास है, एम का डायमेंशन क्या होगा, कैपिटल एम, इनमें से एक उठाना है तो कैपिटल एम होगा। क्लियर? फिर बच गया हमारे पास के। के क्या है, के है फोर्स कांस्टेंट। अब इसके डायमेंशन क्या होंगे, इस पे बस मेहनत लगेगी। इसकी यूनिट है न्यूटन पर मीटर। इसकी यूनिट क्या है, अब इसके लिए थोड़ा सा रफ वर्क करना पड़ेगा DIMENSIONS लिखने से पहले। मैं यहाँ रफ वर्क मान लेता हूँ क्योंकि मार्कर है तो इरेज हो ही जाएगा। जो के की यूनिट है वो क्या है, न्यूटन, और नीचे है मीटर। देखो मीटर के लिए तो कोई चक्कर है ही नहीं, मीटर के लिए तो कोई चक्कर है ही नहीं। क्या मीटर के लिए तो आप क्या लिख सकते हो, इनमें से एल आएगा मीटर के लिए, मास नहीं आएगा, लेंथ आएगा, टाइम, टेम्परेचर, करंट कुछ भी नहीं, सिर्फ लेंथ आएगा। ओके, अब इसके अलावा जो बचा that is न्यूटन। अब वैसे मैंने फर्स्ट वीडियो में आपको कहा था कि न्यूटन या फोर्स, फोर्स का आपको याद ही रखना है जो डायमेंशन वो होता है M L T minus two, M L T minus two. But अगर नहीं पता तो कोई बात नहीं, कोई भी टेंशन वाली बात नहीं है। आपने नाइन्थ क्लास के अंदर एक फॉर्मूला सीख रखा है फोर्स का, तो याद करो F is equal to M A सीखा था। तो यहाँ से आप सोच लो कि फोर्स क्या होती है, मास इंटू एक्सेलरेशन, यानी फोर्स की यूनिट क्या होती है। न्यूटन तो हमने कंबाइन करके लिखी थी ना, न्यूटन एक्चुअली बनी कैसे थी, मास की होती है केजी, एक्सेलरेशन की होती है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, इनको कंबाइन करके आपने न्यूटन कहना स्टार्ट किया था। तो आज जरूरत है न्यूटन को खोल करके क्या लिखें, केजी मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, मतलब नीचे सेकेंड स्क्वायर लिख देंगे, ठीक है। और नीचे क्या पड़ा है, पहले से मीटर पड़ा है। आई थिंक ये समझ में आया आपको। अगर नीचे पहले से मीटर पड़ा है, इसको मैंने हटा दिया, तो एक मीटर से मीटर कैंसिल हो जाएगा, तो आपके पास यूनिट क्या बन रही है इसकी, ध्यान से देखो, केजी अपॉन में सेकंड स्क्वायर। केजी का मतलब कौन सा डायमेंशन है ये, मास का, लेंथ का, टाइम का, टेम्परेचर का या करंट का। तो सिंपल आंसर है कि भाई ये किसका डायमेंशन है, मास का। सेकंड, सेकंड मतलब mass length time, time, power two माने टू, ठीक है। तो इसकी पावर टू है और अगर ये ऊपर जाएगा तो ये बन जाएगा M T minus two. Okay, बहुत ईजी है, बस आपको अगर यूनिट पता चल जाए तो, तो काम खत्म। तो इसके डायमेंशन मिल गई एम टी माइनस टू। तो हमने क्या किया, ये छोटी छोटी तैयारियां पूरी कर ली, इसको मैं रब कर देता हूँ। अब आपको यहाँ पे चेक करना है कि क्या ये इक्वेशन सही है या नहीं है। तो आप क्या करोगे, नाउ DIMENSIONS, दोनों तरफ के डायमेंशन चेक कर लोगे, DIMENSIONS of L H S, L H S के डायमेंशन, एल एच एस के डायमेंशन एल एच एस पे है कौन, टी है, तो इसका डायमेंशन क्या होगा, कैपिटल टी। बस let this be equation number one. और एंड अब आप किसके डायमेंशन निकालोगे, DIMENSIONS of R H S, यानी कि अब आर एच एस पे टी तो है नहीं, आर एच एस पे ये है टू पाई एम के, टू पाई एम अपॉन के। इसका डायमेंशन देखोगे तो टू पाई का तो कुछ है नहीं, एम का डायमेंशन है एम, और नीचे जो के रखा हुआ है इसका डायमेंशन है M T minus two. Okay, अब जब ये ऊपर जाएगा, देखो एक एम ऊपर एक एम नीचे, तो ये तो कट जाएगा, पावर जीरो हो जाएगी, काट के नहीं दिखाना होता, बस आप पावर जीरो कर देना इसकी। और बचेगा क्या, ये टी ऊपर जा करके माइनस की जगह प्लस का टू हो जाएगा, तो टी माइनस टू से प्लस टू हो गया। अब चेक करके देखो दोनों डायमेंशन सेम है या नहीं है, ऑब्वियसली नहीं है, ये टी है और ये टी स्क्वायर है, इट मीन्स ये डायमेंशन अलग है।
ये डायमेंशन अलग है। तो अगर दोनों DIMENSIONS अलग अलग हैं, it means what it means कि ये इक्वेशन इनकंसिस्टेंट है, गलत है, सही नहीं है। जो हमारा टारगेट था वो अचीव हो गया। हम क्या लिखेंगे, since dimensions on L H S and R H S are unequal, the equation is wrong. जिस इतना सा कहना है, हमारा काम हो गया। तो फर्स्ट टारगेट अचीव हो गया। तो सेकंड टारगेट पे आते हैं अपने। फर्स्ट टारगेट में फर्स्ट एप्लीकेशन थी, सेकंड टारगेट में सेकंड एप्लीकेशन यूज होगी जो जस्ट अपन ने सीखी। सो, क्या था सेकंड टारगेट? सेकंड टारगेट था कि भाई अगर ये फॉर्मूला गलत है तो सही आप बता दो, है ना। किसी गलत चीज़ को गलत कहने वाले पे ही आ जाता है बोझ कि भाई अगर ये गलत है तो सही आप ही बता दो, कोई बात नहीं, बता देंगे। अब हमने क्या देखा कि टाइम किस पर डिपेंड कर रहा है, मास पे और के पे। टू पाई तो कांस्टेंट है, वेरिएबल चीज़ें कौन है, एम और के। तो हम क्या करते हैं, हम देखते हैं हेयर वही तरीका अपना कि टी डिपेंड्स ऑन एम। अब एम पे डिपेंड करता है, कितनी पावर पे डिपेंड करता है हमें नहीं पता, तो हम इसकी पावर ले लेंगे A. T depends on K, हमें नहीं पता कितने पे डिपेंड करता है, तो हम इसकी पावर ले लेंगे बी। दिस इंप्लाइज मतलब कलेक्टिवली, कलेक्टिवली किस पे डिपेंड करेगा, it will depend on M raise to power A, K raise to the power B, और we can say T is equal to K. अब कांस्टेंट अपने को के लेते होते हैं हम हमेशा, है ना, और यहाँ पे अब क्या आ गया, के ऑलरेडी आ गया इसके डिस्कशन के अंदर, तो हम यहाँ पे के ना लेकर के कोई और कांस्टेंट ले लेते हैं। क्या लें, कुछ भी ले लेते हैं, सपोज अल्फा ले लिया मैंने एक कांस्टेंट, ठीक है, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है और ये अल्फा है, ध्यान रखना, ये अल्फा ले लिया मैंने, ऐसे नहीं इक्वल टू और डायरेक्टली प्रोपोर्शनल एक साथ है, इसकी थोड़ी शक्ल ऐसे बना लेते हैं अपने। अल्फा है ये, एम की पावर ए, के की पावर बी, और आपको इस साइड में मेंशन करना पड़ेगा कि what is alpha here, alpha is the constant of proportionality, alpha is the constant of proportionality. मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ थोड़ा। अब आपको रिलेशन निकालना है तो आप क्या करोगे, you will check the dimensions on both the sides. तो आप दोनों के डायमेंशन लिख दो। इधर डायमेंशन क्या है, टाइम का डायमेंशन तो टाइम ही होता है। अल्फा इसका कोई डायमेंशन है नहीं तो इसका काम यहाँ पे था ही नहीं, गया अभी। एम का डायमेंशन क्या है, एम का dimension M raise to the power A. K, K क्या था, अभी अपन ने देखा था के के डायमेंशन क्या आ रहा था, के था न्यूटन पर मीटर, है ना, तो उसका आ रहा था K G metre per second square upon metre, तो K G second per second square यानी कि एम टी माइनस टू और इसकी पावर बी।
ओके, अब आप ये पावर अंदर डिस्ट्रीब्यूट कर दो, बिल्कुल सिंपल सिंपल धीरे धीरे जा रहे हैं अपने, बहुत स्लो कर रहे हैं काम ताकि समझ में आ जाए। पावर डिस्ट्रीब्यूट करी, m raise to power b, t raise to power minus two b, फिर अपने देखो ये दोनों सेम है, इनको आप मर्ज कर दो, यहाँ पे टी एज इट इज़ चलता रहेगा। तो ये क्या बना, m raise to power a plus b, क्योंकि दोनों हैं प्लस प्लस में है, ऐड हो गए, t raise to power minus two b. Okay, आप देखो वैसे मैं थोड़ा यहाँ से चेंज कर देता हूँ, मार्कर का ही फ़ायदा है ना, कुछ भी मिटा के चेंज कर सकते हैं अपने और किसी को कानों कान खबर नहीं लगती। आप देखो कि यहाँ पे सिर्फ टी था, इसको मैं यहाँ पे एम और टी है तो मैं जानबूझ के एम लिखना चाहता हूँ तो लिख सकता हूँ, अगर इसकी पावर ज़ीरो लिखता हूँ तो, और टी की पावर वन लिख देता हूँ, कोई प्रॉब्लम, कोई दिक्कत, कोई टेंशन नहीं है। आगे चलते हैं, एम को एम से कंपेयर, टी को टी से कंपेयर कर लो जी। एम को अगर आप एम से कंपेयर करोगे, यहीं कर दें, दो जगह है ना अपने पास, डिवाइड कर लेते हैं। अगर यहाँ पे अपने कंपेयर करें, कंपेयरिंग एक्सपोनेंट्स ऑफ यानी कि पावर्स ऑफ एम, यहाँ पे एम की कंपैरिजन कर लेंगे, यहाँ पे टी के लिए कंपैरिजन कर लेंगे, ठीक है। तो ये फर्स्ट हो गया, या कुछ भी नहीं लिखो चलो। अब अगर एम को कंपेयर करोगे तो आपके पास क्या आएगा, a plus b is equal to zero, इसे कुछ पता नहीं लगता। यहाँ से आपके पास आएगा टी की पावर है माइनस टू बी और इस तरफ कितनी है वन, हाँ यहाँ से पता लगेगा। तो यहाँ से आपको पता लग रहा है कि b is equal to minus one by two, ये माइनस उधर जाएगा और टू नीचे जाएगा, तो माइनस वन बाई टू, और b की value minus one by two यहाँ रखोगे तो a minus one by two gives us zero, it means a is equal to plus one by two. तो आपके पास ए का आंसर भी आ गया, आपके पास बी का आंसर भी आ गया। यहाँ पे कुछ जगह खाली पड़ी है तो यूज़ कर लेते हैं आपने, क्यों रही है खाली। ओके, तो अब हमारे पास ये वाला फॉर्मूला हमने करेक्ट बनाया था, let this be equation number one. तो इक्वेशन नंबर वन, ये इक्वेशन नंबर टू, ये इक्वेशन नंबर थ्री। आप इक्वेशन वन, टू और थ्री को देखो, फ्रॉम इक्वेशंस वन, टू एंड थ्री आपके पास फॉर्मूला बन गया T is equal to alpha times M की पावर ए, ए मतलब वन बाय टू, और के, के माने के की पावर बी, बी माने माइनस वन बाय टू। तो आपको अभी भी हमने जब ऑसिलेशन वाला किया था तब भी डिस्कस किया था, one by two means root M, और इसका मतलब अंडर रूट के, और इसको कंबाइन कर सकते हैं एम अपॉन के। और इसमें से देखो आप डायरेक्टली भी ये लिख सकते हो, आप ज़रूरी नहीं है कि ये सारे स्टेप लिखो, मैं लिख रहा हूँ क्योंकि मैं टारगेट कर रहा हूँ सभी स्टूडेंट्स को कि और इजी वे में हर एक स्टेप आपको समझाया जाए, क्लियर किया जाए। बट आप डायरेक्टली अगर यही स्टेप लिख देते हो टाइम बचेगा, मार्क्स उतने मिलेंगे, मार्क्स ना तो कटने वाले ना ये तीन लिखने से बढ़ने वाले। ओके, तो this was the complete numerical.